स्वर्ग पिता और यीशु मसीह और पवित्र आत्मा के नाम से आमीन। स्वर्ग पिता, मेरे को बल दे, कृपा दे आपका प्रचार करने को और सब शब्द पवित्र आत्मा का शब्द कर, आमीन। पवित्र आत्मा मेरे को बल दे, कृपा दे आपका प्रचार करने को और सब शब्द आपके शब्द कर, आमीन। पवित्र आत्मा, जो लोग ये वीडियो सुनकर आगे दूसरों को भेजते, वायरल करते, उनको कोविड बीमारी से बचा कर रख, हर बीमारी लोगों की टिक कर, सब कामाएं लोगों का करके दे, आमीन। आज तारीख है 16 मई 2021 में मानता हूँ परमेश्वर का जैसा कि जो लोगों ने प्रचार पहले से सुन लिए है वो सब लोग पवित्र बन गए और यीशु मसीह का कार्य कर रहे हैं, आमीन। स्वागत आपको और आपका परिवार को यूट्यूब लाइव पर यीशु मसीह के नाम से। God bless you all. माती अध्याय 14:1। उस समय चौथाई देश के राजा हेरोदियस ने यीशु की चर्चा सुनी और अपने सेवकों से कहा, ये यूहन्ना बपतिस्मा देने वाला है, वो मेरे वो में से जी उठा है, इसी लिए उससे समर्थ के काम प्रकट होते हैं। क्योंकि हेरोदियस ने अपने भाई फिलिप्पुस की पत्नी हेरोदियस के कारण यूहन्ना को एक डर कर बंदा और जेल खाने में डाल दिया था, क्योंकि यूहन्ना ने उससे कहा था कि इसको रखना तुमसे उचित नहीं है, और वह उसे मार डालना चाहता था, पर लोगों से डरता था क्योंकि वे उसे भविष्यद्वक्ता जानते थे। पर जब हेरोदियस का जन्मदिन आया तो हेरोदियस की बेटी ने उत्सव में नाच दिखाकर हेरोदेस को खुश किया, इसलिए उसने शपथ खाकर वचन दिया कि जो कुछ तू मांगेगी मैं तुझे दूंगा। वह अपनी माता की उकसाए हुए बोली, यूहन्ना बपतिस्मा देने वाले का सिर थाली में यहीं मुझे मंगवा दे। राजा दुखित हुआ, पर अपने शपथ के और साथ बैठने वालों के कारण आज्ञा दी कि दे दिया जाए और जेल खाने में लोगों को भेजकर यूहन्ना का सिर कटवा दिया। और उसका सिर थाल में लाया गया और लड़की को दिया गया और वह उसको अपनी माँ के पास ले गई। और उसके चेलों ने आकर और उसकी लोथ को ले जाकर गाड़ दिया और जाकर यीशु को समाचार दिया। तो यूहन्ना बपतिस्मा देने वाले का इधर मौत होती है, जिंदा उसका सिर काट लिया जाता है। तो ये हमको यीशु मसीह आने के बाद ये जो सब ये तरीका था जिंदा मारने का, फांसी पर लटकाने का, चोर डाकू लोगों को हाथ काटने का, उंगलियां काटने का, सर काटने का, ये सब अभी यीशु मसीह आकर ये सब बंद होना मांगता था। लेकिन अभी भी यूट्यूब पर देख ले, ऐसी सज़ा लोगों को देते हैं। और चोर डाकू लोगों को, धोखेबाज लोगों को गवर्नमेंट को लगता है कि ये सज़ा देगा तो गांव में शांति आएगी, लोग डर जाएंगे। लेकिन इधर जेलें पूरा फुल है। कोई भी गांव देश में देख ले, जेलें फुल रहती है, क्योंकि जितना सज़ा तुम मारेगा उससे ज़्यादा और डाकू चोर लोग बन जाएंगे। तो ये हर एक गांव में ये चोर डाकू गुंडा ये लोग क्यों उत्पन्न होते हैं और जो लोगों को जेलों में डाला है उनका भविष्य क्या है? जेल का सज़ा काट के बाद में लोग क्या क्या करेंगे? तो ये हमको सोचने का है कि ये जो लोग जेल में है वो जानवर लोग नहीं है, ये भी माँ की कोख से ही पैदा होने वाले लोग हैं। जब ये छोटे थे तभी माँ बाप ने ये लोगों का इतना ख्याल किया, ये लोगों को प्यार दिया, ये लोगों को बड़ा किया, सिखाया पढ़ाया। तो ये डाकू लोग, चोर लोग, गुंडा लोग, आतंकवादी कैसे बन गए? तो इधर गलती होती है माँ बाप की। माँ बाप पवित्र Catholic नहीं थे, इसलिए ये जेलें अभी भरी हुई है। तो ये लोगों को अभी समझाने के लिए कहीं लोग बाइबल पढ़ाने के लिए जाते हैं। सबसे अच्छा काम है कि मेरा जो वीडियो है ये हर जेलों में ये वीडियो लगनी मांगती है। ये हर जेल में मेरा वीडियो चलाकर हर जेलर जो जेल में जो गुंडे लोग, डाकू लोग है, उनको ये वीडियो पहुंचना मांगता है। तभी के हमारा गांव की, हमारे देश की तरतीब होएगी। अच्छे दिन देश को हमारे आएंगे, क्योंकि ये गुंडा चोर के वजह से लोगों को बहुत सहना पड़ता है। कहीं लोगों को ये लोग जिंदा भी मार देते हैं। तो हमको ये ख़त्म करने के लिए इंसान को जेल में डालेगा तो कुछ फ़ायदा नहीं है, ये कभी भी ख़त्म नहीं होएगा। अगर जेल में ये प्रचार सुनाएंगे तो ये लोग ज़रूर मन बदलेंगे और जब जेल में से ही वो लोगों का प्रचार आना शुरू हो जाएगा। जेल में से ही ये लोगों को चंगाई करने का प्रार्थना करेंगे, ज़रूर ऐसा ही होगा जेल में, हर जेल में। तो जेल एक प्रचार करने वाला जगह आज से बन जाएगा, जब भी मेरा प्रचार ये लोगों को पहुंच जाएगा। तो तो हमको हर माँ बाप को, बच्चों को पवित्र, जैसा यीशु मसीह को पवित्र बड़ा किया था, वैसा ही हर एक माँ बाप को खुद का घर, बच्चे पवित्र करना मांगता। और पवित्र नहीं करेगा तो इधर जो लफड़ा हुआ, ये बाई के बीवी को लेके, ये हेरोदियस था, ऐसा गंदी बातें होना शुरू हो जाएगा। ये सब लालच, बदन का लालच, हर तरफ का लालच इंसान को किस लिए है? क्योंकि इंसान लोग पवित्र Catholic नहीं है। ये जो औरत थी, ये हेरोदियस राजा से रिश्ता रखा। अगर हेरोदियस का माँ बाप पवित्र रहते, ये औरत का माँ बाप पवित्र रहते, तो ये बदन का लालच दोनों को नहीं आती थी। हर एक इंसान को अच्छी शादी करके घर बसाना है, यही हो जाएगा जब भी हर एक इंसान दुनिया में पवित्र Catholic बनेगा, तभी की दुनिया स्वर्ग दुनिया में हो जाएगा। जो यीशु मसीह ने हमको प्रार्थना जो सिखाई है कि स्वर्ग दुनिया में आ जाए। ये जो प्रार्थना में जो पहली लाइना है, उसमें यीशु मसीह ने हमको सिखाया कि स्वर्ग दुनिया में लाने का, स्वर्ग का जीवन हम दुनिया में जीने का, तभी हमको चंगाई आ जाएगी हर तरफ से, भरपूर चंगाई हमको हर एक तरफ से आ जाएगी, पढ़ाई में, पैसे में और सब जगह से, सब तरफ से हर एक जिस्म का चंगाई हमको जरूर आएगा। हमारा काम होता है, एक ही काम हमारा जीवन में है, पवित्र हम पहला बनने का और दूसरों को पवित्र बनने के लिए मदद करने का। ये एक काम हमने किया तो सब चंगाई अपन आप परमेश्वर खुद हमको दे देगा करके लिखेला हुआ है बाइबल में।
जब यीशु ने ये सुना तो नाव पर चढ़कर वहां से किसी सुनसान जगह एकांत में चला गया और लोग ये सुनकर नगर नगर से पैदल यीशु मसीह के पीछे हो लिए। यीशु मसीह ने निकलकर बड़ी भीड़ देखी और उन पर तरस खाया और उनसे उनके बीमारों को चंगा किया। जब सांझ हुई तो यीशु मसीह के चेलों ने यीशु मसीह के पास आकर कहा, ये तो सुनसान जगह है और देर हो रही है, लोगों को विदा किया जाए कि वे बस्तियों में जाकर अपने लिए भोजन मोल ले। जब ये दुख की कहानी सुनकर यूहन्ना बपतिस्मा को जिंदा काट लिया करके सर यीशु मसीह नाव पर बैठ के गया, लेकिन लोग उनके यीशु मसीह के पीछे पड़े और लोगों को देखने के बाद यीशु मसीह को तरस आया, बोला इधर लिखेला हुआ है।
उन पर तरस खाया। यीशु मसीह लोगों पर तरस खाया और उस यीशु मसीह ने उन्हें उनके बीमारों को चंगा किया। तो यीशु मसीह वो लोगों पर तरस खाया। इधर एक दुर्घटना घटी है। राजा गंदगी में जीता था, इसीलिए उसके खुद का भाई का बीवी को उसने अपनाया था। वो गलत था। ये दूसरों का बीवियां और शादीशुदा इंसान को और के ऊपर दूसरों के ऊपर प्रेम आने का ये शैतान की बात है। और यीशु मसीह इतना साल प्रचार सुनाया, फिर भी लोग सुधरा नहीं। अभी का बात देखो, अभी यीशु मसीह ने प्रचार सुनाया बोले तो अभी 2021 साल हो गया, 2021 साल हो गया, एक और दो नहीं। तभी तो काफ़ी एक ही साल हो गई शायद, और 1.5-2 साल हुआ था शायद, लेकिन अभी कितना हो गई, 2021 साल हो गई। तो शादीशुदे लोग ये ऐसा हरकतें अभी भी करते हैं, ये गंदी चीज़ें शादी के बाद दूसरों से रिश्ता रखने का, ये गंदी चीज़, ये गलत चीज़, ये निकम्मी चीज़ अभी भी होती है। होता तो क्यों होती है? इसलिए कि लोग पवित्र Catholic बने नहीं। जब तक लोग पवित्र Catholic नहीं बनेगा तो औरतों का वाट लगता जाएगा। औरतों से शादी करेंगे, छोड़ेंगे, शादी करेंगे, छोड़ेंगे। ये औरत लोगों की जान से ये खिलवाड़ चालू ही रहेगा। औरत को जानवर का जैसा एक सिर्फ बदन को इस्तेमाल करने का ऐसा चीज़ मर्द लोगों ने किया हुआ है, और ये चीज़ कभी ख़त्म नहीं होएगी जब तक हर एक इंसान पवित्र Catholic नहीं बनता तब तक।
हमारे आजू बाजू में देख ले कितना लफड़ा होता है शादीशुदा लोगों के बीच में। दूसरों का लालच रखते हैं। ये काय को होता है? क्योंकि ये लोगों को माँ बाप ने तमीज़ नहीं दिया, पवित्र नहीं बढ़ाया, पवित्रता में नहीं बढ़ाया। जब भी बच्चे थे, जब भी पैदा हुए थे, तभी उनको संसार, यीशु मसीह का संसार बराबर प्रार्थना नहीं समझाई, इसलिए अभी बड़ा हो गया है, शादी हो गए और अभी ये नाटका करते हैं। काय को? माँ बाप की वजह से। तो हर एक माँ बाप की जिम्मेदारी है, शादी से पहला कैथलिक, पवित्र Catholic बन जा। शादी से पहला पवित्र Catholic नहीं बनेगा तो शादी की बर्बादी लाजिम। कोई नहीं तो कोई भी तरफ से कैसी भी करके बर्बादी होई, ये अच्छा दिन शादी में कभी नहीं आएगा। ये अभी राजा था, फिर भी उसको दूसरी की औरत का बदन का उसको लालच आ गया। और साधारण आदमी का देख ले क्या हालत हो जाएगी। साधारण घर का शादीशुदे औरतों का हालत क्या हो जाएगी देख ले। औरत को इस्तेमाल कर करके आदमी लोग छोड़ देगा, जैसा ये बाई की बीवी को इस्तेमाल करता था। तो दुनिया में औरत के ऊपर जो बुराई चलती है, जो हत्या औरत के ऊपर होती है मर्द की ओर से, ये बंद होने का एक इस तरह का है कि सबको पवित्र Catholic बनने का, नहीं तो ये औरत को इस्तेमाल करने का कभी नहीं बंद हो जाएगा। घर में लफड़े चलेंगे, बच्चे ऐसा ही बड़े हो जाएंगे, बच्चे को शादी होएगी तो बच्चे भी ऐसा ही करेंगे। तो ये श्राप, ये माँ बाप का पाप, ये तो आगे जाता रहेगा। ये जानवर से भी बुरी जिंदगी ये इंसान की चलती रहेगी। घर का ये माहौल जंगली माहौल हो जाएगा।
और बच्चे भी जंगली जानवरों का जैसे बड़े हो जाएंगे। तो हर एक इंसान को ये वीडियो पहुंचा दे। हर एक Catholic पवित्र Catholic बनना ही मांगता, नहीं तो हर Catholic घर का वाट लग जाएगा, सब रास्ते में आ जाएंगे, पागल कुत्ते के जैसा जी रहे हैं। हमने देखा है, जीते हैं दिन दिन के दिन भर, तो इसका वाट और ज़्यादा लगता जाएगा। तो यीशु मसीह को लोगों के ऊपर तरस आ गया। इतना यीशु मसीह ने समझाया, इतना पढ़ाया, फिर भी लोग सुधरा नहीं। गांव में जाकर, हर हर गांव में जाकर यीशु मसीह सिखाता था, पढ़ाता था, चंगाई देता था, फिर भी लोग सुधरे नहीं, राजा लोग भी सुधरे नहीं। तो ये राजा ने उसकी हुकूमत चलाकर योहाना बपतिस्मा का सर काट लिया, जिंदा उसको मार दिया। ये कब बंद हो जाएगा? 15। इधर 15 में हमको क्या मिलता कि अभी शाम होने को आई है और ये एक जगह था गांव का, काफ़ी बाहर था, तो लोगों को खाने वाने का शाम का इंतज़ाम रात का करने का था। तो चेलों लोगों ने बोला कि अभी ये लोगों को हम भेज देंगे, अभी जो प्रचार है वो बंद करेंगे। लोग यीशु मसीह के पीछे आते थे प्रचार सुनने को। एक गांव से दूसरे गांव यीशु मसीह के पीछे पीछे भागने वाले भी बहुत लोग थे। हजारों भीड़ यीशु मसीह के प्रचारों को होती थी। तो अभी Catholic लोग कितने हैं दुनिया में? तकरीबन 1.5-2 बिलियन तक रहेगा। बिलियन, 8 बिलियन आबादी है, कम से थोड़ी कम है 8 बिलियन से लेकर, लेकिन 8 बिलियन पकड़ेंगे तो 2 बिलियन तो Catholic रहेगा।
तो ये 2 बिलियन आबादी, Catholic की आबादी इतना सुन चुकी है, जन्म से Catholic है, जन्म से ये सुन रहे हैं, कुछ फायदा होता है? 1.5-2 बिलियन की Catholic की आबादी पकड़ेगा तो कितने पवित्र Catholic मिलेंगे? 1000 मिलेंगे, 1000। 2 बिलियन का 2 बिलियन में से 1000 पवित्र Catholic मिलेगा। तो दूसरे Catholic क्यों जक मार रहे हैं? ये 2-2 बिलियन Catholic काय को जक मार रहे हैं? अच्छाई तो आती नहीं, दिन के दिन बुरा होता जा रहा है। अभी तो सांस नहीं ले पा रहे लोग। तो Catholic लोग कब सुधर जाएंगे? अभी Catholic लोग सांस नहीं ले सकते हैं। मुर्गी का जैसा, मुर्गी के ऊपर जब भी साल में एक बार, एक दफ़ा साल में मुर्गी के ऊपर बीमारी आती थी, मुर्गियां सांस नहीं ले पाती थी, मुर्गियां मरती थी, फड़फड़ कर ऐसा मरती थी, सांस नहीं ले पाती थी। अभी जानवरों को जैसा Catholic लोग मर रहे हैं, तो क्यों जक मार रहे हैं अब तक? अभी भी जक मारने का क्या जरूरत है? पवित्र नहीं बन सकते? इतना तुम्हारा दिमाग सट गया, शैतान ने इतना दिमाग को सटा दिया तुम्हारा। 2 मिलियन Catholic लोग क्या कर रहे हैं अभी? लोगों का वाट दुनिया में लगता जा रहा और Catholic लोग मजा लेता जा रहा। अभी मर रहे, सांस नहीं ले पा रहे, ऑक्सीजन सिलेंडर लेने को लिए भाग रहे हैं। इतना प्रचार सुना, इतना चर्च में गया रविवार को, हर रविवार गया। अच्छा क्रिसमस करके करते, काय को करते, जक मारने को करते, क्या फायदा है सब करके? जानवरों की मौत मरते अभी, कब सुधर जाएंगे? ऐसा ही होता था यीशु मसीह के टाइम में भी। देखो भीड़ इतनी थी, 30-30 हजार भीड़ थी। अभी देखो ये प्रचार में लोग आते हैं, प्रचार सुनते हैं, खाते पीते बीमारी ठीक करके जाते हैं। इसमें कुछ तरक्की हो जाएगी संसार में, परिवार का कुछ तरक्की हो जाएगी। चर्च में हर रविवार को जाएगा तो तरक्की होती है। मारियम का हर रोज घर में प्रार्थना वो रोजरी करके रखेला हुआ है, उससे कुछ तरक्की होती है। तो काय को झक मार रहे हैं Catholic लोग? जो सीधी सीधी बात बोली है बाइबल में, वो काय को नहीं मान रहे? सीधी बात मानने में क्या मुश्किल है? यह अभी इधर तड़प कर जो मर रहे, सांस नहीं ले पा रहे हैं, ये अच्छा है या बाइबल में जो यीशु मसीह ने बोला है, हर रोज प्रचार करो, हर रोज प्रचार करो, सबको सिखाओ, सबको शीशे बनाओ, शीशों बनाओ, चले बनाओ, बीमारियां ठीक करो, ये करता था तो अभी Catholic लोग ऐसा मरते नहीं थे। सिलेंडर का, ऑक्सीजन का सिलेंडर का जरूरत नहीं पड़ती थी Catholic लोगों को। तो अभी सब बुराई छोड़ दे और आज का आज पवित्र Catholic बन जा। मैं बन गया तो सिर्फ 8 महीना हो गए मेरे को। अगर आपको भी कुछ अच्छा ही जिंदगी में पाने का है तो आप बोलते हैं मेरा प्यारी बीवी है, मेरा प्यारा मर्द है, मेरा प्यारे बच्चे हैं, मेरी प्यारी माँ है, मेरा प्यारा बाप है। ये क्या प्यार होता है? ये देखो, गला काटने का प्यार होता है इधर। ऐसा गंदा प्यार करेगा, ऐसा झूठा प्यार करेगा तो दूसरों का सर ही काटना पड़ेगा। माँ बाप बच्चों का सर काट के बराबर ही बच्चों को बड़ा करते हैं। माँ बाप जिंदा है, बच्चे लोग मर के गए, तो इसका मतलब क्या है? बच्चों का सर काटने का ही बराबर बात हो गई। अगर आप पवित्र Catholic नहीं बनेंगे माँ बाप और बच्चों को पवित्र रहकर बड़ा नहीं करेंगे, हर बच्चा पवित्र नहीं बन जाएगा घर का, तो ये सर काटने का ही माफिक है। सर काटने का और बच्चा पवित्र नहीं है, वो एक ही बराबर है। वो बच्चा किसी का सर काटेगा नहीं तो तुम बच्चों का सर काटेंगे, बोले तो बच्चा तुम्हारे से पहला मर जाएगा। और बच्चा जब बड़ा होएगा तो उसको अच्छे दिन कभी नहीं आएंगे।
तो एक दूसरे का सर काटने का ही जिंदगी Catholic लोगों की भी हो जाएगी। अभी कुर्सी से मत उठो, डिस्क्रिप्शन में जा ले। ये प्रचार खत्म होने के बाद और 5-10 मिनट काफ़ी है पवित्र Catholic बनने के लिए। आज ही पवित्र Catholic बन जा, नहीं तो काल तेरे को सांस लेने को शायद शैतान मुश्किल करेगा। इधर ही बंद करेंगे, कल इधर से आगे बढ़ेंगे। शुक्रिया यीशु मसीह, शुक्रिया पवित्र आत्मा, शुक्रिया स्वर्ग पिता। अभी प्रार्थना करेंगे स्वर्ग पिता और यीशु मसीह और पवित्र आत्मा के नाम से, आमीन। स्वर्ग पिता, मैं आपके प्यारे पुत्र यीशु मसीह के नाम से प्रार्थना करता हूँ। यूट्यूब लाइव पर है, उसको और उसका पूरा परिवार को, और जो लोग अभी देख रहे हैं उनको, उनका परिवार को, सबको कोविड बीमारी से बचा कर रख, और भी जो बीमारियां हैं सब बीमारियां ठीक कर। कोई मसला है तो उसमें से बाहर निकाल कर चंगाई दे दे। जो घर में लफड़े चलते वो सब खत्म करके आपका प्यार में हर एक इंसान को भर दे। जो लोगों का धंधा चलता है उनका धंधा बढ़ा, जो लोग नौकरी पे जाते हैं पगार बढ़ा, पोस्ट बढ़ा, जो लोग नई नौकरी ढूंढते हैं उनको बड़ी कंपनी में बड़ा पगार की नौकरी दे दे। जो लोगों को कोविड बीमारी के वजह से घर में बैठा के रखा है उनका कंपनियां वापस से चालू कर दे और वापस से लोगों को नौकरी पर चढ़ा दे, पगार बढ़ा के, पोस्ट बढ़ा के। जो घर में पढ़ाई करते हैं उनको अच्छी मार्क से पास कर दे और जीवन ये लोगों का सफल कर दे। और ये सब चमत्कार देखने के बाद ये लोगों को पवित्र बनने को भी आपकी मदद, आपका प्यार, आपकी कृपा और पवित्र आत्मा का शक्ति ये लोगों को दे दे। आमीन।